Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम 25 April 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2023 कब मनाया गया है? तो यह 24 अप्रैल को मनाया गया है। 24 अप्रैल को क्यों मनाया गया है? क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन पारित किया गया था, तो इस दिन को याद करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, याद रखिएगा, ये पंचायती राज से रिलेटेड था और यह दिवस पहली बार 2010 में घोषित किया गया था। 2023 की थीम याद रखिएगा, सतत पंचायत, स्वस्थ, जल पर्याप्त, स्वच्छ और हरित गांवों का निर्माण। यह दिवस स्थानीय स्वशासन और लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को स्वीकार करने के लिए मनाया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता समिति की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था और इस समिति ने सत्ता के विकेंद्रीकरण की सिफारिश की थी। उन्नीस सौ बानबे में पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। 27 मई 2004 को पंचायती राज मंत्रालय का गठन किया गया था। उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान पंचायती राज शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना था और ये जो पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई थी राजस्थान में, ये नागौर डिस्ट्रिक्ट से शुरू की गई थी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को और इसका उद्घाटन किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसके बाद आंध्र प्रदेश में हैदराबाद के पास शादनगर में भी पंचायती राज शुरू की गई थी। और दोस्तों, जो आंध्र प्रदेश है वो पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला दूसरा राज्य बना था। पंचायती राज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट समितियां हैं, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। जैसे बलवंत राय मेहता समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, वीटी कृष्णामाचारी समिति का गठन 1960 में हुआ था, संथानम समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में, तखतमल जैन स्टडी ग्रुप का गठन हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में, अशोक मेहता समिति का गठन हुआ था 1977 में, जी वी के राव समिति का गठन हुआ था 1985 में, डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति का गठन हुआ था 1986 में और पी के थुंगन समिति का गठन हुआ था 1988 में। आप देख रहे हैं 25 April 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के लेक्चर को, तो लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीरंदाजी वर्ल्ड कप 2023 में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? 4 मेडल जीते हैं। तो ये जो वर्ल्ड कप हुआ है कहाँ हुआ है? तुर्की के एंटलाया में। तो तुर्की के एंटलाया शहर में तीरंदाजी विश्व कप 2023 का आयोजन किया गया है। इसमें भारत ने 4 मेडल जीते हैं और ये जो विजेता है उनमें पहला नाम है ज्योति सुरेखा वेनम का, इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है। और फिर ज्योति सुरेखा वेनम और ओजस प्रवीण देवताले की जोड़ी ने गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है। अतानु दास धीरज और तरुण दीप राय की जोड़ी ने सिल्वर मेडल जीता है। और इसके अलावा धीरज बोम्मादेवरा ने सिंगल्स में कांस्य पदक भी जीता हुआ है। तो ये हैं चार विजेता जिन्होंने मेडल हासिल किए हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर बात आई है तुर्की की, तो इसे पहले तुर्की के नाम से भी जाना जाता था और यह यूरेशिया में स्थित एक कंट्री है। यूरेशिया मतलब यूरोप और एशिया महाद्वीप दोनों में स्थित एक कंट्री है। कैपिटल है अंकारा और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं रिसेप तैयब एर्दोगन। और यह संसार का अकेला एक मुस्लिम बहुमत वाला देश है जो कि धर्मनिरपेक्ष है। यह एक लोकतांत्रिक गणराज्य है और इसके एशिया वाले भाग को अनातोलिया और यूरोप वाले भाग को थ्रेस कहा जाता है। 23 अप्रैल 2023 को किस राज्य में एक सौ बत्तीसवां खोंगजोम दिवस मनाया गया है? तो यह मनाया गया है मणिपुर में। दोस्तों इसके पीछे की कहानी याद रखिएगा। देखिए अठारह सौ इक्यानवे में अंग्रेजों और मणिपुर के लोगों के बीच एक युद्ध हुआ था मणिपुर की आजादी को लेकर के, जिसे एंग्लो मणिपुरी युद्ध के नाम से जाना जाता है। तो मणिपुरी लोगों का जो नेतृत्व कर रहे थे वो कर रहे थे मेजर पाओना ब्रजवासी और उनके साथ कई वीर साथी भी शामिल थे। तो इन्हीं वीर योद्धाओं और मेजर पाओना ब्रजवासी की वीरता को याद करने के लिए और उन्हें सम्मानित करने के लिए खोंगजोम दिवस मनाया जाता है और यह दिवस हर साल 23 अप्रैल को ही मनाया जाता है। तो मणिपुर के थाउबल जिले के खोंगजोम में यह दिवस मनाया जाता है हर साल। मणिपुर की बात आई है तो कैपिटल है इम्फाल और यहाँ की जो राज्यपाल है अनसुईया उइके हैं, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। दोस्तों मणिपुर की जब बात आती है तो लोकटक झील को जरूर याद रखिएगा। जो लोकटक झील है वो मणिपुर में स्थित है और मणिपुर के विष्णुपुर जिले में स्थित है और यह विश्व की एकमात्र तैरती झील है। पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये बेंगलुरु में आयोजित हुई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप नोट कर सकते हैं क्योंकि जी ट्वेंटी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो इस साल हर एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स की बैठक 24 अप्रैल 2023 को बेंगलुरु में आयोजित की गई है और इसकी अध्यक्षता निर्मला सीतारमण और शक्तिकांत दास ने की है। दोस्तों जी ट्वेंटी के बारे में बात करें तो भारत इस साल 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, बहुत सारी बैठकें हो रही हैं। तो जी ट्वेंटी से रिलेटेड पॉइंट जो है वो आपको याद रखना चाहिए। तो जी ट्वेंटी में 19 देश और यूरोपीय यूनियन शामिल है। इसकी स्थापना 1999 में की गई थी 26 सितंबर को और यह सतत विकास के लिए काम करता है। जी ट्वेंटी में कौन-कौन से देश शामिल हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और US, Russia, Argentina, Australia, Brazil, China, यूरोपीय union, India, Indonesia, Mexico, Saudi Arabia, South Africa और साउथ कोरिया और टर्की। तो ये जी ट्वेंटी में देश शामिल हैं। ठीक है, तो 2022 में इसकी अध्यक्षता इंडोनेशिया ने की है, 2023 में इसकी अध्यक्षता इंडिया ने की है और अगली 2024 में ये जो अध्यक्षता है ये ब्राजील करने वाला है।
विश्व बैंक की लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? इंपॉर्टेंट इंडेक्स है, नोट कर लीजिएगा। तो भारत का अड़तीसवां स्थान है। दोस्तों, लॉजिस्टिक्स क्या होता है? तो लॉजिस्टिक्स का मतलब होता है वह प्रक्रिया जिसमें तैयार या कच्चे माल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जाता है। तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने की जो प्रक्रिया होती है, जो ये काम होता है, उसे लॉजिस्टिक्स बोला जाता है। तो लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 को किसने जारी किया है? विश्व बैंक ने। प्रथम स्थान सिंगापुर का रहा है, दूसरा फिनलैंड का रहा है। और याद रखिएगा, भारत का स्थान अड़तीसवां रहा है कितने देशों में? एक सौ उनतालीस देशों में। विश्व बैंक की स्थापना 1944 में हुई थी। वाशिंगटन में इसका मुख्यालय है। मुख्य अर्थशास्त्री हैं इंदरमीत गिल, जो कि सितंबर 2022 में इसके मुख्य अर्थशास्त्री बने थे। दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध है, हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। Daily current affairs की PDF आपको ऐप पर मिलेगी, प्लस टेलीग्राम पर मिलेगी, तो दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल निकायों की पहली गणना में सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन बना है? तो वो बना है पश्चिम बंगाल। तो यह जो गणना है ये जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। और दोस्तों, इस गणना में जो वाटर बॉडीज होती हैं उनको शामिल किया गया था, यानी इस गणना में ये देखना था कि किस राज्य में कितनी वाटर बॉडीज हैं, यानी कितने तालाब हैं, कितने झरने हैं, कितनी झीलें हैं, कितने हैंडपंप हैं, ये सब देखना था। ठीक है, तो जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री याद रखिएगा गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। तो इस जलाशय वाली रैंकिंग में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान रहा है और सबसे कम जलाशय जो है वो कहाँ रहे हैं? सिक्किम में है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये जो गणना है 2017-18 में शुरू की गई थी और इसके परिणाम जो हैं, इसके रिजल्ट जो हैं वो अभी आए हैं। दोस्तों, इस आंकड़े के अनुसार पूरे भारत में कुल जल निकाय, ये जलाशयों की जो संख्या है वो है चौबीस लाख चौबीस हजार पांच सौ चालीस और पूरे जल निकाय में तालाब कितने हैं? उनसठ दशमलव पांच प्रतिशत हैं। सबसे अधिक झीलें कहाँ हैं? तमिलनाडु में है। और जल संरक्षण में पहला स्थान किसने हासिल किया है? महाराष्ट्र ने हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईटी मद्रास अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर किस देश में स्थापित करेगा? तो वो तंजानिया में स्थापित करेगा, परिसर यानी कैंपस। दोस्तों, आईआईटी मद्रास के द्वारा अभी हाल ही में ये घोषणा की गई है कि अक्टूबर 2023 में तंजानिया के जंजीबार में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोलने जा रहा है आईआईटी मद्रास। ठीक है, तो कहाँ खोला जाएगा? जंजीबार में। ये पॉइंट आपको नोट करना है। तंजानिया की बात आई है तो दादोमा इसकी इसकी कैपिटल है। लॉन्ग द्वीप जो है वो जंजीबार तंजानिया में स्थित है। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी जो है वो माउंट किलिमंजारो है जो कि तंजानिया में स्थित है। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील, ये आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों इसकी जो सीमा है तंजानिया से लगती है। भूमध्य रेखा विक्टोरिया झील के बीचों बीच से होकर गुजरती है, यहाँ से गुजरती है। और कुछ और संस्थानों ने विदेशों में अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोले हैं, जैसे आईआईटी दिल्ली के द्वारा पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर जो है वो अबू धाबी में खोला गया है। आईआईटी खड़गपुर के द्वारा पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर मलेशिया में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार स्पोर्ट्स ने किस क्रिकेटर को बिलीव एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो ऋषभ पंत को बिलीव एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है। कुछ और एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं अभी हाल ही में जो कि चर्चा में रहे हैं, तो इनको भी डिस्कस करते हैं। जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Rohit Sharma. H S F C की ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Virat Kohli. Women's boxing championship के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं फरहान अख्तर और एमसी मैरी कॉम। पेप्सिको के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रणवीर सिंह। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर बनी है हरमनप्रीत कौर। आईसीआईसी 360 डिग्री वित्तीय सुरक्षा अभियान के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सूर्य कुमार यादव। यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय एम्बेसडर बने हैं आयुष्मान खुराना। चुनाव आयोग के नेशनल आइकॉन बने हैं पंकज त्रिपाठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले गांव का दौरा करने वाले पहले केंद्रीय मंत्री कौन बने हैं? एल मुरुगन बने हैं। तो मत्स्य पालन और पशुपालन मंत्रालय के केंद्रीय राज्य मंत्री हैं एल मुरुगन। तो उन्होंने नागालैंड के फेक जिले में भारत म्यांमार सीमा पर स्थित भारत के पहले गांव अम्बगखू का दौरा किया है और वो ऐसा करने वाले पहले केंद्रीय मंत्री बने हैं। बात करें अगर नागालैंड की तो इसका गठन हुआ था 1 दिसंबर उन्नीस को। राजधानी कोहिमा है, भाषा है अंग्रेजी और यहाँ पर हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने किसे अपना सीईओ और एमडी नियुक्त किया है? तो रणधीर ठाकुर को अपना सीईओ और एमडी नियुक्त किया है टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने। ठीक है दोस्तों, तो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड ने अपनी सेमीकंडक्टर निर्माण क्षमताओं को मजबूत करने के लिए डॉक्टर रणधीर ठाकुर को सीईओ और एमडी नियुक्त किया है। हाल ही में कुछ नियुक्तियां की, की गई हैं, जैसे एस एस दुबे जो हैं वो नए लेखा महानियंत्रक बने हैं, राजेश मल्होत्रा पीआईबी के प्रधान महानिदेशक बने हैं, शैलेश पाठक फिक्की के महासचिव बने हैं, गिरीश चंद्र मुर्मू अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बाहरी लेखा परीक्षक बने हैं। दोस्तों अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं और फिर इसके बाद हम जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे और लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, हाल ही में पीएसएलवी सी फिफ्टी फाइव मिशन को सफलतापूर्वक किसने लॉन्च किया है? इसरो ने। Sachin at fifty celebrating a maestro नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? बोरिया मजूमदार ने। हुरुन का ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा। न्यूयॉर्क के पहले आश्रित मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? रोबन विल्सन बने हैं। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड़ान योजना के किस संस्करण की शुरुआत की है? पांचवें। असम और किस राज्य के बीच एक अंतरराज्यीय सीमा विवाद पर समझौता हुआ है? अरुणाचल प्रदेश के बीच। चुनाव आयोग ने किस राज्य में वोट फ्रॉम होम विकल्प को पेश किया है? कर्नाटक में। भारत में सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय स्कूल कहां स्थापित किया जाएगा? पुणे में।
फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? अर्जेंटीना। संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? सोनम वांगचुक को। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम विटामिन और उनके रासायनिक नाम डिस्कस करेंगे, जैसे विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल, विटामिन बी फर्स्ट का नाम है थायमिन, बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का नाम है नियासिन और विटामिन बी फाइव का नाम है pantothenic acid, vitamin B six का नाम है पाइरेडॉक्सिन, बी सेवन का नाम है बायोटीन, बी नाइन का नाम है फॉलिक एसिड, बी ट्वेल्व का नाम है साइनोकोबालमिन और विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरॉल, विटामिन ई का नाम है टैकोफेरॉल्स। दोस्तों कई बार एग्जाम में भी पूछे जाते हैं ये रासायनिक नाम। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2023 कब मनाया गया है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।